अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Dip and Toast. Dip and Toast के किचन में आज की जो मज़ेदार रेसिपी है वो है चीज़ बॉल, चीज़ ब्लास्ट भी इसे कहते हैं। तो ये बहुत ही मज़े की और यमी बनती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक कप दही ली है और इसके अंदर लहसुन पेस्ट डाल रही हूँ, एक खाने का चम्मच और दो खाने के चम्मच जो हैं इसके अंदर टिक्का मसाला मैंने डाला। ये हमारा होम मेड टिक्का मसाला था। फिर मैंने इसके अंदर 250 ग्राम जो है बोनलेस चिकन डाली है, चेस्ट पीस लिया था, उसकी छोटी छोटी बोटियाँ करके इसके अंदर डाल के मैंने इसको 30 से 35 मिनट के लिए जो है मैरिनेशन के लिए रख दिया था। फिर इस 35 मिनट के बाद मैंने इसको स्टोव पे रखा और इसको इतना लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर मैंने इसको पकाया है और इतना पकाया है कि इसका पानी खुश्क हो जाए। तो ये देख सकते हैं कि चिकन मेरी रेडी हो चुकी है। इसको मैंने साइड पे कर दिया था ठंडा होने के लिए। फिर मैंने यहाँ पाँच मीडियम साइज़ के आलू लिए थे और उनको बॉईल करके मैश कर लिया। जो हमने चिकन बनाई थी उसको मैंने आ, उसका रेशा कर लिया था छोटा छोटा और उसको भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया। फिर यहाँ पे मैंने एक खाने का चम्मच नमक डाला है, डेढ़ खाने का चम्मच जो है कुटी हुई लाल मिर्च है, आधा चाय का चम्मच काली मिर्च और आधा चाय का चम्मच ये है चिकन पाउडर। इसको डाल के अच्छे से मिक्स करना है। अच्छा, यहाँ पे मैंने मिक्स हर्ब्स आधा खाने का चम्मच लिया था और ऑरिगेनो भी आधा खाने का चम्मच लेके इसके अंदर डाला था। ये अपनी मर्ज़ी से आप सारे मसाले डाल सकते हैं। इसको फिर मैंने अच्छे से मिक्स करके एक स्मूथ मिक्सचर बना लिया था। अच्छा, यहाँ पे हमारा वो मिक्सचर तैयार है। अब हम इसकी बॉल बना रहे हैं। बॉल बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा ये लिया और इसके अंदर मैंने चीज़ के क्यूब्स काट के रखे हुए थे छोटे छोटे। तो जितना बड़ा चीज़ डालेंगे उतना मज़े का बनेगा। तो ये डाल के मैंने इसकी ना बॉल्स बना ली थी। यहाँ आप देख सकते हैं जिससे किस तरीके से मैं बना रही हूँ। तो इसी तरीके से सारी बॉल्स मैं रेडी कर ली हैं मैंने। ये हमारी बॉल्स तैयार हो गई हैं। अब हम इसके लिए, इसकी कोटिंग के लिए जो है एक बैटर बनाएंगे। तो यहाँ मैंने टू टेबल स्पून यानी कि दो खाने के चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया, भर के दो खाने के चम्मच जो है कॉर्नफ्लावर लिया है और इसको पानी थोड़ा थोड़ा डाल के जो है इसका एक स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। यहाँ पे चार खाने के चम्मच मैंने पानी डाला है।
इसका एक स्मूथ सा बैटर बनाना है, ये देख लें। यहाँ पे दो अंडे लिए, उसको फेंट लिया। फेंटने के बाद मैंने इसमें नमक और काली मिर्च थोड़ी थोड़ी सी डाली थी, पिंच। तो ये हो गया। बाकी ऑरिगेनो और मिक्सअप ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें डालें, नहीं डालना चाहें ना डालें, जो आपको ठीक लगे ना। इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, अच्छा लगता है। इसमें भी ना कोटिंग में भी एक जो है ना टेस्ट आ जाता है। फिर ये जो कॉर्नफ्लावर का बैटर मैंने बनाया था वो भी मैंने इस अंडे के अंदर मिक्स कर दिया था और ये हमारा एक अच्छा सा स्मूथ सा बैटर बन गया था। ये मैंने एक स्मूथ सा बैटर बना लिया है। अच्छा, चीज़ बॉल के अंदर मैंने कोई वेजिटेबल नहीं डाली थी, अनियन वगैरह कुछ भी नहीं, इसलिए कि मुझे इन्हें फ्रीज़ करना था ताकि ये आराम से जो है चल सके एक हफ़्ते तक। तो जो है अगर आप चाहें तो डालना चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन फिर उसे फ्रीज़ नहीं कर सकते, फिर प्याज की एक स्मेल आ जाती है। अच्छा, यहाँ पे मैंने एक चीज़ बॉल लिया और अंडा और कॉर्नफ्लावर का जो बैटर हमने बनाया था उसके अंदर डिप करके फिर मैंने इसको ब्रेड क्रम्स में डाला है और इसकी कोटिंग कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने दो कोटिंग की है इनकी, डबल कोटिंग ना, इससे बहुत अच्छा और क्रिस्पी सा एक लुक आता है, तो बहुत मज़ेदार लगता है वो क्रिस्पी क्रिस्पी सा क्रंची सा बाहर। मैंने फिर से इसको अंडे में डाला और अगेन जो है मैं इसको ब्रेड क्रम लगाऊंगी। अच्छी तरीके से ब्रेड क्रम आपको कोट करना है ताकि ये बहुत मज़े का बने। ये देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इनको डबल लेयर किया है। तो इसी तरीके से मैं सारी की सारी बॉल्स इसी तरीके से बना लूँगी, बना के रख दूँगी। ये देखिए मेरे यहाँ पे जो है चीज़ बॉल जो है ब्रेड क्रम्स वगैरह लग के और कोटिंग होके जो है तैयार हो गए हैं। तो चीज़ बॉल मेरे रेडी हो गए हैं और अब हम इसको फ्राई करेंगे। एक पैन लिया, उसमें मैंने ऑयल डाल दिया और ऑयल को अच्छा खासा गर्म करना है क्योंकि सारी चीज़ें पकी हुई हैं तो सिर्फ हमें ऊपर से इसको पकाना है, अंडे को और क्रम्स को, जो कि गोल्डन ब्राउन हो जाएं। तो इसको इतना पकाना है कि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये मेरे गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं और बहुत मज़े के बनते हैं। इसको आप आराम से एक हफ़्ते के लिए फ्रीज़ कर सकते हैं क्योंकि मैंने इसमें अनियन वगैरह नहीं डाला है ना। तो चीज़ बॉल्स मेरे रेडी हो चुके हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। यहाँ देखें मैं इसको आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि कितना मज़े का ये बनता है चीज़ बॉल।
बहुत ही यमी रेसिपी है ये, बच्चों के लिए आप बनाएं, बड़े बच्चे या कोई भी दावत हो तो उसमें आप बना सकते हैं। ये टी टाइम के लिए बहुत ही अच्छा स्नैक है, झटपट और जल्दी बनने वाला। तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। फिर मिलते हैं किसी अच्छी नई रेसिपी के साथ। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।